नमस्कार, bindas Haryana पर आप सभी का स्वागत है। इस वक्त हम चंडीगढ़ में बैठे हैं और मेरे साथ, वैसे तो बताने की आवश्यकता नहीं है, आप सब लोग भली भांति जानते हैं, भारत सरकार में रहे मंत्री चौधरी जयप्रकाश सहारण उर्फ JP जी हैं। और जिस प्रकार आगामी चुनाव को लेकर और आगे किसकी सरकार बननी है उसको लेकर जो भी बयानबाजी चलती है वो आप सब लोग जानते हैं। तो JP जी से तमाम मुद्दों को लेकर बातचीत करेंगे। जयप्रकाश जी, पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद जी।
सर, जैसा कि लगातार हम बात करें, congress की हम बात करें, कहने की दावे किए जाते हैं कि इस बार तो भाई हमारी सरकार आ रही है और जो मौजूदा जो सरकार चल रही है, कहीं ना कहीं आपकी तरफ से कहा जाता है कि haryana का भट्ठा बिठा दिया। लेकिन हाल ही में जो बयान आया भूपेंद्र सिंह हुड्डा का, क्यों कहता है भाई तू इधर उधर की बात मत कर, सीधी बात पर आ। तो मैं सीधा बात पर आ रहा हूं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और आप लोग इतने ज्यादा आश्वस्त हैं, इसको ओवर कॉन्फिडेंस कहें या क्या कहें, तो ये भी डिक्लेयर कर दिया कि चार-चार उप मुख्यमंत्री होंगे, एक उप मुख्यमंत्री जो है वो ब्राह्मण होगा, और एक और बड़ा बयान उन्होंने दे दिया जिसकी चर्चा आजकल चल रही है कि अगर जाट मुख्यमंत्री नहीं बना तो फिर एक जाट जो है वो उप मुख्यमंत्री भी होगा। आप कैसे देखते हैं?
देखिए, <clears throat> पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा हमारी पार्टी के सबसे परिपक्व और सबसे ज्यादा तजुर्बेकार और जिनके हाथ में नेता प्रतिपक्ष की बागडोर दी है पार्टी हाईकमांड ने, विधायक दल ने, तो वो जो बात कहते हैं उनका एक मायना होता है। और वो बात हमारे आदरणीय जनरल सेक्रेटरी जो प्रभारी हैं दीपक बाबरिया जी, उन्होंने भी बड़ी क्लियर कर दी। अब ये शब्दों को जोड़ तोड़ करके किसी को परिभाषित करना, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। congress जो हुड्डा साहब ने बात कही है वो ये कही है कि भाई डिप्टी चीफ मिनिस्टर होंगे, क्योंकि संविधान में मिनिस्टर हो या डिप्टी चीफ मिनिस्टर हो तो इसमें कोई फर्क नहीं है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर का कोई ओहदा नहीं है, डिप्टी चीफ मिनिस्टर हो चाहे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हो, संवैधानिक दृष्टि से इनको कोई अलग से प्रिविलेज नहीं है। जब कैबिनेट रैंक की होता है, अलग प्रिविलेज नहीं है।
कैबिनेट रैंक वाला
अगर कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर ये सोचे कि वो मैं चीफ मिनिस्टर का प्रिविलेज मुझे मिलेगा तो ये गलत बात है। तो इसलिए हुड्डा साहब ने जो बात कही है, क्या फर्क पड़ता है मिनिस्टर भी अलग अलग, इसमें तो सच्चाई तो ये है कि आज का जो मौजूदा भारतीय जनता पार्टी ने स्ट्रक्चर दस साल में ऐसा तैयार कर दिया, इससे पहले जातियों की बात कभी नहीं होती थी, ये बीजेपी जाति और धर्म को लेकर के आई, तो इसलिए दूसरी पार्टियों ने भी ये बात कह दी, बच्चों को बात नहीं है। हुड्डा साहब ने जो कहा है वो बड़े विचार करके कहा है। और जो कुछ विरोधी हैं जिनके पेट में दर्द रहती है, कई बार तो अभय सिंह चौटाला की बासी कड़ी में भी उफान आए रहे, वो भी आज एक बयान देने लग रहा है। तो बोला हुड्डा साहब बीजेपी लोगों, जिन लोगों ने पब्लिकली haryana प्रदेश की जनता ने 2014 में इंडियन नेशनल लोकदल को विपक्ष की भूमिका अदा करने का काम किया था, इनको विधायक दिए थे और अभय सिंह चौटाला पांच वर्ष तक नेता प्रतिपक्ष रहे, तो उस वक्त तो अभय सिंह चौटाला के भी यही बात याद नहीं आई कि जनता तेरे से पूछेगी तो बीजेपी को सपोर्ट कर रहा है। नेता प्रतिपक्ष का काम है सरकार के खिलाफ, सरकार की खामियां जनता के बीच में जाकर के उजागर करे। नेता प्रतिपक्ष का ये काम नहीं है कि असेंबली में जाए, मैं इंडिपेंडेंट एमएलए था हर रोज। क्या मनोहर लाल जी अध्यक्ष जी, मैंने इतने पेज की चार्जशीट दी है, हुड्डा साहब को गिरफ्तार करो। अरे तू नेता प्रतिपक्ष है, जो सरकार की कमियां हैं सदन में वो उजागर कर। वो तो बीजेपी को सपोर्ट करता रहा पांच साल। और आपने देखा होगा आदमपुर का by election, Adampur by election में मात्र बावन सौ या चौवन सौ वोट इनको मिली। और मैंने इनको खुद कहा था, अरे भैया तुम कैंडिडेट मत खड़ा करो, विपक्ष की एकता की तुम बात करते हो और तुम बीजेपी का के लिए काम कर रहे हो। उस वक्त इनको ये याद नहीं आई कि तुमने भी दूसरे पार्टियों के नेताओं के साथ बात करनी पड़ेगी। ये बार बार बीजेपी को सपोर्ट की। इतना बड़ा धोखा लोकदल ने किया जनता के साथ। अभय सिंह ने इस्तीफा दिया ये बात कह करके कि भाई आ, मैं किसानों के साथ जाती हुई इस्तीफा देता हूं, और किसान संगठनों ने भी वहां जाकर के मदद करी, दूसरे लोगों ने भी मदद करी। लेकिन राज्यसभा के अंदर वोट, जब वोट की बात आई तो बीजेपी के समर्थक जो था उसको वोट दिया, ओपन दिया कि नहीं दिया? राष्ट्रपति के चुनाव में वोट दिया कि नहीं दिया बीजेपी को? उपराष्ट्रपति के चुनाव में बीजेपी को वोट दिया कि नहीं दिया? तो आज वो व्यक्ति भी इस तरह की बातें कर रहा है, विपक्ष की एकता की बात करता है। आज भी मैं कहता हूं, अगर एक परसेंट भी वोट लोकदल को या जेजेपी को जाएगी, इसका सीधा लाभ बीजेपी के लिए होगा। तो इसलिए इस तरह की ड्रामेबाजी करने वाले लोग तो इस तरह की बातें करते हैं, या बीजेपी के लोग, यानी कि मुख्यमंत्री जी का भी मैंने पढ़ा था, कहता है कि प्रजातंत्र का चीर हरण कर लिया भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने। मैं मुख्यमंत्री जी से एक बात पूछना चाहता हूं, और नम्रता से, विनम्रता से, कि जब इस प्रदेश में दंगे थे, क्या उस वक्त जो पार्लियामेंट अगर असेंबली के भाषण जनता में सुनाए जाएं तो भारतीय जनता पार्टी का क्या रोल था भाई? भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का क्या रोल था?
तो अपनी बात तो भूल जाते हैं लोग। और आज भारतीय जनता पार्टी कहाँ खड़ी है? आपने देख लिया राजस्थान का, मैंने एक दिन पहले भी कही थी, आप लोग हमसे कहते हो आपका संगठन नहीं बना, संगठन नहीं बना। अरे भैया हमारा संगठन तो बना हुआ है, अस्सी परसेंट संगठन तैयार है, बाकी बन जाएगा। लेकिन ये दुर्गति तो कांग्रेस में नहीं है जो राजस्थान में बीजेपी की हो रही है। एक तरफ लिस्ट आउट होती है, दूसरी तरफ उसका खुल्लम खुला खिलाफत होती है, यही मध्य प्रदेश में है। तो इसलिए भाई ये जो चार की बात कही, हुड्डा साहब परिपक्व नेता है, हुड्डा साहब की लोकप्रियता से मैं एक बात आज भी मानने के लिए तैयार हूं। उन्नीस सौ सतासी में स्वर्गीय चौधरी देवीलाल, इसमें कोई दो राय नहीं, एक प्रदेश के मास नेता थे, मास लीडर थे, और चौधरी देवीलाल के बाद कोई मास लीडर हुआ है, आज है मौजूदा, तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा है। तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की लोकप्रियता से परेशान नहीं है। अपने कहावत हरियाणवी में बोला अपना होएगा सुख नहीं, दूसरे का होएगा दुख है। बोला मेरी दोनों फुट जो सामने वाले की एक फुट है, ये तो एक फुट नहीं है, अरीब के लोग इन्हें सबक सिखावेंगे।
जी बिल्कुल JP जी, आपने काफी बातें बता दी, मैं एक एक करके उन बातों में बातचीत करूंगा, लेकिन पहले मैं घर की बात करूंगा, यानी कि कांग्रेस की। आपने बोला कि हुड्डा साहब ने कहीं ना कहीं भावनाएं देखी लोगों की और इस तरह से ये बयान दिया चार डिप्टी सीएम वाला। रोहतक झज्जर में भी बात बोलते हैं, कुछ किलोमीटर आपका ही गृह जिला कैथल, वहां जाके आपके प्रदेश अध्यक्ष उदय भान से जब ये बात पूछी जाती है, उन्होंने साफ तौर पे इस बात का खंडन कर दिया। उन्होंने कहा कि हमारा ऐसा कोई फैसला नहीं है, ये तय तो हाईकमान करेगा।
अरे यार देखो, तो, तो हमें तो लड़ाई कराओ हमारी। और ये मैं जनता से एक ही निवेदन करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से, हाँ उसका मैं जवाब दूंगा ना।
आप उदय उदय भान जी की बात का जवाब दीजिए ना।
उदय भान जी ने ये कहा, वो चीजें तो तुम तो इतना रात में ही कड़ियां तो काट लियो और कड़ियां इन्हें जोड़ दो, तो हम तो धड़ अलग दिखाई दो और मुंह अलग दिखाई दो।
नहीं नहीं, ये तो चल रहा है सब लोग।
बाबा अब जनता डर की थरत है कि भाई न्यू भी क्या करेंगे। और ये प्रिंट media तो कि भी लिख दो, ये तो साहूकारों का है। जनता को पता है कि इस देश का इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट media का नब्बे प्रतिशत दबाव इस देश के पूंजीपति लोगों का है, जो केंद्र सरकार के दायरे में बहुत बड़ा अपना एक माफिया टाइप का जाल बिछा। तो उन्होंने ये कहा, ये ठीक बात है कि प्रेसिडेंट या चीफ मिनिस्टर का फैसला, ये तो हुड्डा साहब खुद कहते हैं, मैं कहता हूं नहीं, उसमें ये कहा विधायकों की अनुशंसा से हाईकमांड फैसला करेगी।
हाईकमान जी,
मैं आपको बताना चाहता हूं, दो हजार चार में हम एमपी थे, हुड्डा साहब भी एमपी थे, मैं भी, हम एमपी थे सारे।
आपके साथ हैं
तो दो हजार पांच का विधानसभा का चुनाव हुआ, एक बेकार प्रचार कराया गया, स्वर्गीय चौधरी भजनलाल के नेतृत्व में सड़सठ एमएलए जीते।
ये एक कुछ लोग हैं जो इस तरह का प्रचार करते हैं। आप ये बताइए, पीसीसी प्रेसिडेंट थे चौधरी भजनलाल, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन उनका नेतृत्व कहाँ था? स्वर्गीय चौधरी ओम प्रकाश जी जिंदल की सरेआम खिलाफत कर रहे थे। मेरा भाई रणधीर चुनाव लड़ रहा था बरवाड़ा में, सबको पता क्या था। और दूसरे जो लोग लड़ रहे थे, कहीं जाकर के ऐनक दिखा दी जाती थी, कहीं जाकर के कुछ दिखा दिया जाता था। और जब विधायक दल का नेता का चुनाव हुआ तो विधायकों की अनुशंसा हुड्डा साहब के पक्ष में थी, न कि स्वर्गीय चौधरी भजनलाल के पक्ष में।
ठीक है।
अगर चौधरी भजनलाल के पक्ष में विधायकों की अनुशंसा होती तो जब मीटिंग बुलाई गई पार्लियामेंट एनेक्सी में, तो चौधरी भजनलाल तो उस मीटिंग को फेस भी नहीं कर सके थे। छियालीस विधायकों की गिनती करके आज भी जीवित है अशोक गहलोत जी, ऑब्जर्वर थे शायद जहां तक मुझे ज्ञान है, और हमारे जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज थे आदरणीय द्विवेदी साहब और स्वर्गीय बोरा जी। तो इन्होंने गिनती करके सबके बीच में लिफाफा खोल लिया और बात करी तो विधायक तो छियालीस थे। कई लोग कहते हैं, बोला भाई उनके नेतृत्व में चुनाव नहीं, उनका नेतृत्व नहीं था। अगर एक आदमी ये कह दे कि उन्नीस दो हजार पांच का विधानसभा का चुनाव स्वर्गीय चौधरी भजनलाल के नेतृत्व में लड़ा गया, उनका नाम कहीं था, तो जनता जो मुझे फिटे मुंह कर कहेगी मैं स्वीकार करूंगा और मैं जनता से माफी मांगूंगा। वरना इन लोगों ने, इस परिवार ने, विशेष तौर से स्वर्गीय चौधरी भजनलाल के परिवार ने इस बात को कहना छोड़ना चाहिए कि भाई उनके नेतृत्व में चुनाव हुआ। कौन झूठ बोलते हैं जनता के सामने? वैसे तो झूठ का गजब डामा ही है। आदमपुर का देख लिया ना, लोगों ने वोट नहीं गए थे, बोला दोबारा तारा बनवास कटवा दूंगा।
जी।
आप भी गए होगे, जरूर गए होगे। और चौधरी देवीलाल की तो तीनों पीढ़ी झूठी थी JP नारायण का।
आपके साथ ही था वो, बार बार इंटरव्यू होते थे पहले।
हाँ वही तो आप आपको ये भी याद होगी कि मुझे उस दिन तकलीफ हुई। स्वर्गीय चौधरी देवीलाल का हमेशा से विरोधी रहा ये परिवार, राजनीतिक तौर से भी और सामाजिक तौर से। क्या क्या वो छोटी राजनीति, छोटे शब्दों का इस्तेमाल स्वर्गीय चौधरी भजनलाल के चौधरी देवीलाल के खिलाफ किया गया। और उसकी तीनों तीनों पीढ़ी डायरेक्ट इनडायरेक्ट, अजय सिंह, अभय सिंह, चौधरी रणजीत सिंह, दुष्यंत सिंह, और सिंह और सिंह, सारा सौदा आदमपुर में डाल दिया। भाई कांग्रेस ना जीते, JP ना जीते, तो क्या मिला इनको? अब पता लग गया ना कि लोगों को भगा करके वोट ले गए। अब पता लगेगा इन दोनों परि, इस परिवारों, दोनों परिवारों की भी हैं, दो हो गए होंगे तो हमने ज्यादा बेरा होगा।
जी। जी जी।
तो इन दनवा के बेरा पड़ जाएगा।
ठीक है, आपने 2005 का जिक्र किया, आपने कहा कि उनके नेतृत्व में नहीं लड़ा गया। 2005 में सतासठ सीटें आई, 2009 में 40, 2014 में सिर्फ 13। हालांकि आप जिनका गुणगान कर रहे थे वो दो लोग फिर जुड़ गए थे तो 15 हो गई थी, आपकी सीटें तो 13 ही आई थी। जो विपक्ष के लोग हैं वो ये आरोप लगा रहे हैं कि हुड्डा साहब को ये लग चुका है कि आपकी राजनीतिक जमीन जो है ना वो कहीं खिसकती जा रही है, इसलिए जाति पाति को साथ रखने के लिए इस तरह का बयान दे रहे हैं कि इन लोगों को मुख्यमंत्री बनाएंगे।
हाँ, ये राजनीतिक शास्त्र पढ़ के आ रहे हैं, इनको क्या मालूम जो लोग इस तरह का प्रचार करते हैं haryana की राजनीति कहाँ खड़ी है। आज haryana प्रदेश में मास लीडर कोई और है तो बता दो, वो खुद ही बता दो कौन सा नेता उनमें। आज वोट है congress पार्टी की अध्यक्षता में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नाम के वोट है, वोट किसी और नेता के नहीं है। अगर कोई और नेता ये समझता है, आदमपुर के चुनाव ने तो मोहर लगा दी। देखिए, किसी भी पार्टी और किसी भी नेता की लोकप्रियता का पैमाना दो है। राजनीति में थर्मामीटर कोई नहीं होता कि इन्हें बता दे तेरा बुखार कितना है, कांख में नहीं आओ तो मुंह में ला दे। यहां तो या तो रैली या चुनाव।
चुनाव।
आप देखिए, तीन चुनाव haryana में हुए। बड़ौदा चुनाव चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और इनके बेटे दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में लड़ा गया। बालू तो भ्रेसर था और बड़ी वहां तरह तरह की, अ, ऐसी गलत हरकतें की गई कि किसी तरीके से congress वहां हार जाए। रातों रात कैंडिडेट बदल दिए। उसके बाद भी लोगों ने चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा में विश्वास व्यक्त किया, जीत्या कि नहीं जीत्या। और बाय डिफॉल्ट एक ऐलनाबाद का चुनाव आ गया, वहां क्या हुआ, फिर आदमपुर का चुनाव आ गया। आदमपुर में जो लोग ये कहते थे कि जिस दिन से उदय भान जी को haryana प्रदेश की बागडोर आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी ने दी और ये जोड़ी बनाई भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, जो हम सबके नेता हैं। बहुत लोगों को दर्द है कि JP बार बार ये कहता है कि हुड्डा साहब चीफ मिनिस्टर बनेंगे। अरे मैं नहीं कंधा कंधा कुछ भी, मैं तो लोगों ने विवश कर दिया आदमपुर के अंदर। अगर मैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नाम से वोट ना मांगता और उदय भान जी पूरे गांव-गांव में ना घूमते और दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने जो 24 घंटे में से 20 घंटे काम किया, नौजवानों को आकर्षित किया और वहां पर तिरपन हजार वोट जो congress पार्टी के पक्ष में आई। लोग मुझे कहते थे कि जयप्रकाश ये तो बाई इलेक्शन है, ठगी ठोरी हो उसका है, लेकिन आगे हम हुड्डा साहब की सरकार पर मैंने भी कहा है, अब आप ये देखिए, अगर किसी भी व्यक्ति को, किसी पार्टी को, किसी नेता को इस बात पर तकलीफ तो नहीं होनी चाहिए। नहीं भाई लोग हुड्डा साहब का नाम लेते हैं और हम तारा गले दे, हाँ, तो फिर तकलीफ किस बात की? ये तो
नहीं, तकलीफ, तकलीफ लोगों को हो ना हो, तकलीफ तो आपकी पार्टी नेता को होती है। कुमारी सैलजा बार बार ये कहती है, किरण चौधरी कहते हैं, और भी लोग कहते हैं, लेकिन आपने तीन उपचुनावों का जिक्र किया, मैं इसमें दो और जोड़, जोड़ देता हूं, और राज्यसभा के दो चुनाव और, ठीक है।
कौन से दो
ये जब बात आती है कि जब हुड्डा साहब के घर की बात होती है तो वो सारा कुछ लगा के जिता देते हैं। बड़ौदा भाई उनके घर था, वो जीता, जीत ले इलेक्शन। राज्यसभा का चुनाव आया, दीपेंद्र को भेजना था, वो भी कैसे भेजा, अभी थोड़ी देर पहले आप जिनका नाम आरोप भी लगाते हैं। लेकिन जो बाकी तीन चुनाव बच गए, यानी कि एक राज्यसभा का जिसमें अजय माकन कैसे वो हारे आपको सब पता है, और उसके बाद जो दो इलाहाबाद और आदमपुर में आप खुद थे, आपके ही नेता आपके ही लोग ये कहते हैं हुड्डा साहब को जब खुद का होता है ना तब तो वो कहीं ना कोई रास्ता निकाल लेते हैं, जब बाकियों की बात आती है तो फिर दिक्कत होती है।
यार, ये तो बात यह है, देनी बना देनी आवे बुनाई कटिया बतावे सूत, जो किसी का पल्ले कुछ होता नहीं, वो लोग इस तरह का दुष्प्रचार करते हैं। आज अभय सिंह का बयान पढ़ के मैंने बड़ी हंसी आई है। इसी तरीके से पंडित रामविलास शर्मा जी का मैं बहुत आदर करता हूँ, मैंने उनका ऐसा बयान पढ़ा जो
मैं, मैं, मैं बोल देता हूँ, वो मेरा सवाल है उसमें भी। रामबिलास शर्मा भी बड़े नेता हैं और पुराने बीजेपी के नेता हैं, काफी अलग-अलग दलों के साथ वो रहे, कहीं ना कहीं आपके साथ भी रहे, आप भी उनमें शामिल थे।
हमारे गले रहे।
जिस तरीके से उन्होंने हिसार में बयान दिया, हालांकि उस बयान को लेके कहने की आप उन पे लग रही, क्योंकि जो जिन पत्रकार को उन्होंने बोला, जो बातें हुई, वो भी पत्रकार जो संगठन है हिसार का, वो भी उनका विरोध कर रहे हैं और कहीं ना कहीं चार पांच दिन का अल्टीमेटम दिया कि वो माफी मांगे। लेकिन rahul gandhi के बारे में जो, क्योंकि कांग्रेस के परिप्रेक्ष्य में बात करूं, rahul gandhi के बारे में उन्होंने बोला कि rahul gandhi तो ट्रक ड्राइवरों के साथ अफीम खाते हैं।
देखिए, हर आदमी की अपनी जुबान होती है, जो गंदी जुबान का इस्तेमाल करते हैं, चाहे कितने बड़े से बड़ा नेता हो, बड़े से बड़ा विद्वान और वैज्ञानिक हो, वो लोग फिर ये समझते हैं उसी की जुबान गंदी होती है। आदरणीय rahul gandhi जी ने इस देश में जब भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगियों से इस देश का किसान, मजदूर, कर्मचारी, व्यापारी, नौजवान दुखी और परेशान था, अप्रिशिएट तो रामविलास शर्मा जी ने ये करना चाहिए ना कि साढ़े चार हजार किलोमीटर की यात्रा पैदल चल के इस देश को टूटने से बचाया, इस देश में प्यार मोहब्बत का संदेश दिया, भाईचारे का संदेश दिया। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी देश और प्रदेश को जात, मजहब और धर्म में बांटना चाहती है, क्षेत्रवाद में बांटना चाहती है, तो राहुल जी ने ही तो इस देश को जोड़ने का काम किया। अब राहुल जी की लोकप्रियता से परेशान है। अब आपने देखा होगा कि राहुल जी जो बात कहते हैं, अगले दिन narendra modi जी, मैं एक उदाहरण देना चाहता हूं, राहुल जी के ऊपर माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा मध्य प्रदेश में जाकर के कि वो फोटो प्रदर्शन करते हैं, फोटो खिंचवाते हैं, फोटो नहीं खिंचवाते। वो कहाँ घूमे? वो अंतिम समाज के व्यक्ति के पास गए जो अपने परिवार का लालन पालन करने के लिए मेहनत करता है, मजदूरी करता है, वो उसके खेत में भी गए। उसके साथ बैठ करके उसने ये देखा कि धान की फसल कैसे लगाई जाती है। धान का कल एमएसपी की बात आएगी, जब वो सरकार में होंगे तो उनको ये नॉलेज होगी। वो ट्रक ड्राइवर की जिंदगी देखी उन्होंने, उन्होंने ऑटो रिक्शा वाले का जीवन देखा, भाई अपना ये परिवार का लालन पालन कैसे कर रहे हैं, इनको उस बात की दर्द हो गया। और इनके दूसरे नेता, इवन चीफ मिनिस्टर, उनके दूसरे नेता, आपने देखा वीडियो सेशन तो इनके होता है। एक दिन एक नेता के सामने मैं नाम नहीं लूंगा, कोई बीच में आ गया, वो मारा फेंक के। अरे भाई, राहुल जी ने कोई वीडियो सेशन नहीं किया, एक अच्छा काम किया। और रामविलास जी शर्मा ने, मैं, मैं कहना चाहूंगा, बड़े विद्वान है, बूढ़े हैं, बुजुर्ग है, अगर उनकी जबान फिसल गई हो तो उन्हें कह देना चाहिए, माफी मांगनी चाहिए। मैं इस बात का पक्ष में हूं कि उन्होंने माफी मांगनी चाहिए। और भारतीय जनता पार्टी अगर माफी नहीं मांगेगी तो जनता ये समझेगी कि बीजेपी के लोग, सही बात है कि ये बदतमीजी की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, ये बुरी बात है।
ठीक है, ये बात रही देश की और haryana की, क्योंकि अक्सर मैं आपको जैसे भूपेंद्र सिंह हुड्डा का हनुमान कहता हूँ, आप भूपेंद्र हुड्डा को मजबूत करने के लिए, haryana में congress को मजबूत करने के लिए जगह जगह जा रहे हो, लेकिन अब घर की बात करें, घर को लेके कहने की आपको चिंता हमेशा सताती है, कलायत को लेकर आपको बार बार ऐसे कहना पड़ता है कि रणदीप सिंह सुरजेवाला ने अगर कलायत में कोई उन्नीस इक्कीस की तो मैं कैथल पे चढ़ाई कर दूंगा, कैथल से चुनाव लड़ लूंगा।
अरे यार न्यू कड़ा गया था, हम क्यों मारा डंडा बजवाओ सबका, क्यों कहाँ कहा मैंने, अरे यार उसका भाव वो नहीं था, अरे तुम समझते नहीं हो बात को, मैं समझाता हूँ।
क्या भाव था उस बात का? समझाओ ना।
वो मेरा कहने का मतलब था, एक पत्रकार साथी बोले कि जी मान लो कलायत आपको टिकट ना मिले, मैं कैथल भी खाली है,
जी। हम्म। कैथल कहाँ खाली है?
और कौन है, सीटिंग मारा नहीं है,
नहीं नहीं, जब जब सिटिंग तो अब भी कलायत में कहाँ आपका है,
फिर कलायत कौन सी खाली है?
तो इसीलिए तो कहा आपने कहा ना।
फिर मैं तो नहीं कहूं भाई कोई बात को नहीं, अगर पार्टी किसी और को देना चाहती है कलायत में, हमें कैथल दे दो, कैथल भी खाली पड़ी है, इलेक्शन तो लड़ूंगा।
जी। हम्म। जी।
चालीस साल का राजनीतिक जीवन है, तो, तो पार्टी ने सोचना पड़ेगा ना कि
नहीं, ये जयप्रकाश का मन क्यों बदल रहा बार बार? खुद कह रहे हो, कभी कह रहे हो मैं चुनाव लड़ूंगा कलायत से, कभी कह रहे हो मेरा नहीं, हम नहीं बोला आपने, मैं क, हाँ, कभी कहते हो मेरा बेटा विकास लड़ेगा।
हम लड़ेंगे, तो चूक हो गयो कुछ हम कह दूंगा, अरे हम चुनाव लड़ांगे, रोज रोज हम ना पूछे करो, इन बातों में कोई तंत नहीं, तो हमने भी बकायदे कुछ न कुछ लोग।
आप इस हार के चक्कर आपके आजकल ज्यादा लग रहे हैं, जैसे लोकसभा को लेकर आपका काफी बार नाम आता है, लेकिन अभी कुछ दिन पहले जो आपने गदा उठा रखी थी ना, जो आप दंगल लड़के आए थे, जिस परिवार का नाम ले रहे थे आदमपुर बाई इलेक्शन, वहां के लोगों भी तो आप कह के आए थे ना भाई मैं अगली बार भी जब वोट वो जब काउंटिंग हुई, नतीजे आए, मैं भी वहीं था, जब पत्रकार ने पूछा आपने कहा कि अगली बार भी यानी कि 2024 में मैं आदमपुर से ही लड़ूंगा, आप ये बात बोल के आए थे।
फिर ही पुनः नाटू हूं। अरे भाई देखो, अगर लोग ये चाहें, पार्टी ये चाहे कि जयप्रकाश लोकसभा लड़े, तो मैंने कह दूं लोगों ने मैं कौन लड़ता। आदमपुर की जनता आज ये कह रही है कि हमारे साथ धोखा हो गया, गलत लोगों को चुन दिया, जेपी बड़ी ठगी हुई है, जो साढ़े पांच सौ करोड़ की पाइपलाइन थी वो तो पैट गई, वो तो सारे काम बिखर गए। आपने भी देखा होगा सड़क इतनी बढ़िया बनाई है, दो तीन रोड ही आगे गाड़ी पाछे, पहला कसार दिए करते नहीं काम में, तो एक आधा जो ये जो करीब ये नकम्मे से है ना बीजेपी में, इनका बुढ़िया ऐसा नकम्मे आ जाए करते, उसमें थोड़ा की गिरती और शुक्र बुरका हो जाता और बाढ़ आंधी उड़ जाता।
जी जी जी। जी।
तो इस तरह की सड़क बना हुई है। अब लोगों को पता लग गया है कि ये जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, ये विश्वासघाती पार्टी है, ये गठबंधन की सरकार, ठगबंधन की सरकार है। इस इन लोगों ने ठगया है जनता को, और जब जनता को ठगोगे तो रिजल्ट बहुत बुरा होगा।
जी।
मैंने कई बार देखा है, इनका हर्ष इतना माड़ा है haryana में कि इनको आज हालत ये है, इन बड़े परिवारों को जो बीजेपी jjp में लड़न खातर जगह को नहीं पा रही, कदे कितने बात हैं, कदे कितने बात हैं। अरे कम से कम ये तो देखो ना कि जयप्रकाश को हिसार की जनता, ये तो हम पत्रकारों को बोले आप सबसे मजबूत हो, क्यों को मना मजबूत भाई? अब जो लोग कहेंगे जेपी लड़ ले और पार्टी कहेगी लड़ ले, क्यों नहीं लड़ूंगा, मैं तो पार्टी का आदमी हूं। मैं
हम मजबूत इसलिए भी कहते हैं ना, हिसार में, हिसार में 7 सीटें हैं विधानसभा की, हिसार में ऐसा कोई चेहरा, ऐसा कोई आदमी देखना जो इस तरह का सर्वे कर रहा हो, इस तरह घूम रहा हो, लोगों के बीच जा रहा हो। आप हिसार के बाहर के हो गए, कैथल के आप आते हो और पहले भी आप सांसद वहां से रह चुके हो, इसलिए आपका नाम संभावित सी बात है।
यही तो तारे में कमी है, तुम भी उन्हें वाली भाषा बोलो, बीजेपी वाली, बाहर का बाहर का बाहर का पाकिस्तान का हूं, फिर तो फिर नरेंद्र
मैं हिसार जिले की बात कर रहा हूँ, हिसार पार्लियामेंट्री की बात कर रहा हूँ।
हिसार पार्लियामेंट्री तो है मेरा। जो अगर कोई सो कार्ड नेता ये बात कहें तो उनका जवाब मैंने आदमपुर में दिया था कि जितने इलेक्शन पार्लियामेंट के जयप्रकाश ने हिसार से लड़े और किसी ने लड़े है क्या? जितना संगठन में ज्यादा टाइम जयप्रकाश रहा कोई और रहा है क्या? और पार्टी कहीं से चुनाव लड़ाई दे तो मजबूती है जेपी की। इधर पार्टी ने कहा मुझे आदमपुर लड़ना है, आदमपुर लड़ गया। पार्टी ने मुझे कह कहे कि लोकसभा लड़नी है, लोकसभा लड़ लूंगा। हिसार लड़वाओ, कुरुक्षेत्र लड़वाओ, सोनीपत लड़वाओ, और नहीं लड़वाओ तो ना लड़वाओ, मैं उसमें भी नाराज नहीं।
ठीक है, एक आपके ना पुराने कांग्रेसी है।
मैंने एक, एक तो आदमपुर ने क्यों छोड़ा एक तो हम यही तो खराब करो काम।
चलो आप आ जाओ, आप आदमपुर पे आ जाइए। नहीं आपको पूरा सही। जी।
तो अरे ये भी एक प्रचार को है, बोला देखो जेपी एमपी लड़ ले, एमएलए नहीं लड़ेगा। भाई पार्टी बहन के के मैंने एमएलए भी लड़ रखा है, एमपी भी लड़ रखा है, और मैं एक ऐसा आदमी इस प्रदेश की राजनीति में जहां तक मुझे स्मरण है कि एमपी और एमएलए मैंने इकट्ठे भी लड़ रखे हैं, लड़े थे नहीं? जब मुझे ये कहते थे बोले इस बार ये नेता बनेंगे, उन नेताओं को मैंने छाल ठुआई थी, मैंने नहीं लोगों ने ठुआई थी, ये अहंकारी लोगों को लोग सबक सिखावेंगे। तो इसलिए जयप्रकाश की जो पॉपुलरिटी है और लोगों में स्वीकार्यता है, लोगों से मेरा प्यार प्रेम और स्नेह है। मैं तेरह बाद साल बाद आदमपुर में गया है, ये सारे परिवार और इलेक्शन लड़ लिए, बाईस हजार तो ऊपर टिपे को
आपने अपना रिकॉर्ड तोड़ा।
मैं मेरे मैं तोड़ू, ये मैं तोड़ूंगा, मैं जीतूंगा आदमपुर से। तो ये तो काम मैं लाग रहा हूं करने।
ठीक है, आदमपुर की बात होगी जो मैं सवाल मेरा कर रहा था। एक आपके पुराने कांग्रेसी है, आजकल वो बीजेपी में है। अभी कुछ दिन पहले रैली की, लोगों से बोला मेरी बात सुनो, जबकि uchana के लोग कह रहे पचास साल हमने सुनी इसी की है। कांग्रेस के नेता या कांग्रेस आवाज सुनेगी चौधरी बीरेंद्र सिंह की?
मुझे तो नहीं मालूम क्या कह रहे हो क्या नहीं कह रहे हो, तो उसकी बात तो वही जाना। लेकिन मैं एक बात कह सकता हूं कि चौधरी बीरेंद्र सिंह की बात मैंने उस दिन सुनी थी। राजनीति में अगर मगर if and but coma और एक लायक रे न्यू कड़छी कड़छी बोल रहे करते हम, कड़छी वाला कड़छी वाला कड़छी वाला निशान बोल रहे हैं देसी भाषा में, तो वो लगाने की जरूरत नहीं होती।
Question mark, Excel mark, Excel mark बोलते
अगर वो सही मायने में भारतीय जनता पार्टी गठबंधन सरकार के लोगों से परेशान थे तो उनके लिए एक बड़ा मौका था, तो चूक गए। मौका चूक के फलानी गावाल पताल। उन्होंने जिस वक्त ये तीन काले काले कानून पास किए, इनका बेटा सांसद था, उसी वक्त ये कहना चाहिए था कि ये काले कानून है, किसान विरोधी हैं, मजदूर विरोधी हैं, मैं पार्टी भी छोड़ने के लिए तैयार हूं और सदस्यता उसमें खत्म नहीं हो सकती थी, मैं इसके खिलाफ हूं, बस यह कह देते।
जी।
उस वक्त चूक ही गए, वो कहीं न कहीं पूछ भी हो जाती जो तो सारा कुंबा बैठा रहा बीजेपी में। और साढ़े चार साल पहला jjp के गठबंधन होया, सवा चार साल, ठीक है ना, उस वक्त कुछ नहीं कराया।
जी जी
ये लोगों में एक बात तो थोड़ी सी आई है कि भाई भी पता नहीं क्या करेगा, मेरी आवाज सुनो। मैं तो यही एक बात कहना चाहूंगा कि राजनीति में समय रहते अगर बढ़िया कदम उठाया जाए तो उसी नेता की कीमत रहती है। जयप्रकाश ने, आपको याद हो उस वक्त आप नहीं थे इस धंधे में, तो 97 में आओ जो भी media वाला पैसा कह लो, धंधा पैसा, मैं देसी आदमी हूँ यार, को मैं घना बड़ा विद्वान तो नहीं, इतिहासकार तो नहीं।
जी, धंधा बना दिया आपने, पैसा, हाँ जी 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 जी
तो उस वक्त मुझे अपमानित करने का प्रयास किया जे जे ने के haryana विकास पार्टी ने, अभी मैंने उसी दिन ऐलान कर दिया
अविपा,
कि जहां मेरे इलाके का अपमान होगा, जहां मेरे सम्मान को चुनौती होगी, जहां हमारा काम नहीं होगा, विकास कार्य नहीं होंगे, मैं ऐसी पोजीशन में एमपी रहना पसंद नहीं करता। और वही पॉपुलरिटी की बात आएगी, आपको मालूम, पता करो पुराने सीनियरों से, एक ही दिन मैंने रैली रख दी, चौधरी बंसीलाल ने भी रैली रख दी, एक ही तारीख थी, एक ही समय था, और हाई कोर्ट में जाके फैसला हुआ। मैंने कहा भाई मैं, मैं बताऊंगा, वो मुझे कमजोर करने के लिए आए थे। तो चौधरी बीरेंद्र सिंह ने लड़ना था तो उसी दिन लड़ना चाहिए था। और गजब ढाई धंधा हमारा इलाका बड़ा साथ धंधा, जिस दिन jjp का गठबंधन कराया नहीं, वो अप्राकृतिक, असामाजिक, अराजनीतिक, हर परिप्रेक्ष्य से गलत था। वो तो सत्ता के भूखे भेड़िए हैं ये, तो इकट्ठे हो गए। वो गठबंधन का क्या मतलब उसका? तो जो बीजेपी का अगर मैं एक संदर्भ बोल दूं,
जी।
2000 के अंदर माननीय आडवाणी जी ने पलवल में एक बात कही थी कि क्षेत्रीय पार्टियों को खत्म करो और राष्ट्रीय पार्टी की बात
वो तो JP नड्डा ने कुछ टाइम पहले बोला था।
और फिर, फिर इनका गठबंधन क्या के उत्तर रख रहे हैं। और फिर बीरेंद्र सिंह बड़ा सीनियर नेता है और वो भी क्यों इस, इस तरह की पार्टी में छोड़ दो। अब कौन कांग्रेस में आएगा नहीं आएगा वो मैं बात नहीं करूंगा। मैं तो सिर्फ राजनीति में जो निर्णय है, निर्णय स्टिक होने चाहिए और जनता को भ्रमित ना होना पड़े।
ठीक है,
अब जनता परेशान है, मेरे न्यू न जाऊंगा, मेरे न्यू न जाऊंगा, क्या होगा क्या।
ठीक है, काफी लंबी बातचीत होगी। अंतिम में बीजेपी के जो बड़े नेता हैं, मंत्री भी हैं काफी, वो लगातार आप पर कहीं ना कहीं आरोप लगाते हैं कांग्रेस पर, क्योंकि देखो संगठन होता है पार्टी की मजबूती, संगठन मजबूत होगा तो फिर उससे सत्ता में आप आ पाओगे, सरकार में आ पाओगे। वो अक्सर कहते हैं, पहले अशोक तंवर लंबे समय तक रहे, उनके लाठियां मरवाई, कहीं ना कहीं इस तरह का हमला करवाया, संगठन नहीं बनाने दिया। कुमारी सैलजा लंबे समय तक रही, उनको नहीं बनाने दिया। अब उदयभान आ गए हैं, इनको भी नहीं बनाने देंगे। बीजेपी के नेता ये आरोप कांग्रेस पर लगाते हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर लगाते
बीजेपी की नेता पहले अपने गिरेबान में तो जाके हैं। पहली बात तो मैं तीनों बातों का जवाब दे दूं कि अशोक तंवर के ऊपर किसी ने कोई लाठी नहीं मारी। हुड्डा साहब का क्या लेना देना। मैं तो उस वक्त विपक्ष में था, विपक्ष में भी इंडिपेंडेंट एमएलए था, लेकिन मैं बीजेपी को यो, यो देखना मैंने बीजेपी सत्ताधारी दल का समर्थन नहीं किया, बल्कि हुड्डा साहब का समर्थन किया था, राइट।
हैं। इंडिपेंडेंट एमएलए थे आप, नहीं किया था
उस वक्त ये तो सिर्फ एक बदनाम करने का तरीका है और कुछ नहीं, ड्रामा है ना।
उस टाइम, उस टाइम तो उनका भी नहीं किया था।
हुड्डा साहब का किया था, कांग्रेस का नहीं किया था। अब दूसरी बात है कि आज ये कि हमारा संगठन संगठन तो अस्सी परसेंट बन रहा है यार, बन बच के रहा है।
हाँ।
एआईसीसी के मेंबर बन रहे हैं, पीसीसी के मेंबर बन रहे हैं, जो हमारी फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन है सबके पदाधिकारी बन रहे हैं। उसके बाद हमारे सब डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट वहां प्रभारी लगा रखे हैं। शैलजा जी जब प्रेसिडेंट थी खुद, तो उस वक्त इन्होंने जिला के कन्वीनर बनाए थे, कन्वीनर काम कर रहे हैं। तो ये संगठन तो तैयार है। आप ये देखिए, बीजेपी के लोगों से अगर मैं एक प्रश्न पूछ लूं, 2014 में पार्टी के अध्यक्ष थे रामविलास शर्मा, उनका धक्का मार के है और मनोहर लाल जी को लेके आए। ये क्या था भाई, ये क्या था? अच्छा काम था यू? अगर जाति की मैं बात करूं तो कितना बुरा हुआ रामविलास जी शर्मा के साथ। और उसके बाद कितने मैं ऐसे उदाहरण दूंगा कि इन लोगों ने अपमानित करके भारतीय जनता पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाने का काम किया। समय चौधरी बीरेंद्र सिंह की बयान दे कर दे, बोले हमारा तो कोई टेलीफोन भी नहीं उठाता। तो ये भी बहुत लोगों को, लेकिन कांग्रेस पार्टी में ऐसा नहीं किया। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा ही आम आदमी की बात सुनी, नेताओं का मान सम्मान दिया। और जो इन नेताओं का मान सम्मान कांग्रेस में था, एक चौधरी बीरेंद्र सिंह थोड़े छोड़ के आए, ये कई छोड़ के आए थे। उस वक्त तो लाइन लग रही थी, बीजेपी बेरंता हमने के जोड़ी भरेगी जी, तो कांग्रेस ने छोड़ के बाज गए। और जो बात की ना चौदह में, चौदह में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के जो सिस्टम था वो सरकार बदनाम नहीं थी। वो बीजेपी ने एक, जैसे कहते ना इवेंट पॉलिटिक्स, अंग्रेजी में बोलते हाँ, इवेंट मैनेजमेंट, वो पॉलिटिक्स वो की, ड्रामा कर दिया, जो गरीब करके बोला, क्या बोला उन्होंने, पन्ना प्रमुख, पन्ना किताबें बैठ रही है, कापी बैटरी पन्ना करता आवेंगे, या भाई है पूरी कांग्रेस की, सैकड़ों वर्ष का कांग्रेस का इतिहास है।
इवेंट मैनेजमेंट, पन्ना प्रमुख,
और इन लोगों के तो जो करप्शन चार्जेस लगे हैं वो जनता के सामने आएंगे।
बिल्कुल।
अरे यार, इससे बड़ा जुल्म करेंगे। सवा साल तक किसान बैठे रहे, 703 किसानों की शहादत इस देश किसान को, किसानी को बचाने के लिए हुई। इस देश का नौजवान सड़कों पर रोजगार के लिए, मुझे बड़ा तकलीफ होती है जब मैं गा-, गांव में जाते हैं, हम, हम सड़कों पर लोगों को, बच-, नौजवान बच्चों को दौड़ते देखते थे। जब कांग्रेस गवर्नमेंट थी, हुड्डा गवर्नमेंट थी, तो ये कहते थे भर्ती होना भाई क्या है, चाहे पुलिस में हो चाहे फौज में। आज वो पनामा के जंगलों में दौड़ रहे हैं। तो ये कोई तरीका थोड़ा ही था। आज जवान दुखी है, आज किसान दुखी है, आज व्यापारी दुखी है, बेरोजगारी, महंगाई, लाचारी, कानून व्यवस्था। इब के बेशक जाके कह दी तारा तो रोज का काम है।
जी।
इब के जाके कह दिए कि काम तैयार है, haryana प्रदेश में लोकसभा और चाहे विधानसभा हो, अब की बार गलती से कोई सीट आवेगी।
बिल्कुल, शुक्रिया जयप्रकाश जी बातचीत करने के लिए। तो ये थे जयप्रकाश सारण उर्फ JP, जिन्होंने साफ-साफ हर मुद्दे पर बातचीत की और आप सभी को बताया कि मौजूदा सरकार से हर वर्ग जो है वो दुखी है। और उसके साथ-साथ जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बयान दिया था चार-चार डिप्टी सीएम बनाने वाला, उसको लेकर भी उन्होंने साफ तौर पर राय रखी है कि लोगों की भावनाओं को देखते हुए या फिर जिस तरह की जो बातें होती है उस तरह की कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा के दिमाग में ऐसी बात थी तो उन्होंने वो बात बोली। और भी बाकी मुद्दों पर हमने इनसे बातचीत की। आपको कैसी बातचीत लगी और 2024 में haryana में किसकी सरकार बनने जा रही है, आप भी कमेंट के माध्यम से ये प्रतिक्रिया जरूर दें। वीडियो जर्नलिस्ट विकास कुमार के साथ सुरेंद्र नैन, bindas haryana.